क्या आप सर्दी में हीटर चलाकर सोना पसंद करते हैं? अगर हाँ, तो इस बात में कोई दोराय नहीं है क्या आप हीटर की गर्मी लेने के लिए घर के सारे दरवाजे और खिड़क्या भी बंद कर देते होंगे? अगर आपका जवाब यहां भी हाँ है, तो समझ लीजे कि आप अपनी मौद को दावत दे रहे हैं उत्र प्रदेश के संभल में यही गलती एक परिवार से हुई और पूरा परिवार आज अस्पताल में जिन्दगी और मौद की जंग लड़ रहा है आपके साथ ऐसा ना हो, उसके लिए यह वीडियो जरूर देखें सर्दी के दिनों में रात के वक्त हीटर चला कर सोने की आपकी आदत आपको कई परिशानियों का शिकार बनाती है जिसमें अलर्जी, ड्राय स्किन और नीद ना आने की परिशानी भी शामिल है दरसल हीटर से निकलने वाली गैस और गरम हवा अगर आपके घर के सारे दर्वाजे और खिड़किया बंध हैं तो आपके दम गुटने की वज़ा बन सकती है हीटर से निकलती है यह गैस अगर आप हीटर का यूज़ करते हैं तो उसमें से निकलती हवा के बारे में शायद आपने नहीं सुना होगा ये गैस कार्बन मोनो आकसाइड होती है जिसकी वज़े से दिल के बिमारियों से पेड़ित लोगों को छाती में दर्द होने लगता है इतना ही नहीं बच्चों से लेकर बुज़र्गों के लिए गैस काफी ख़दरनाक होती है जो उनके दम गुटने की वज़ा बनती है हीटर से ख़दरा हीटर से निकलने वाली ये गैस कार्बन मोनोकसाइड आपके शरीर में खून के प्रवाह को भी रोकने का काम करती है जिसकी वज़ह से दिमाग तक खून की सप्लाई रुख जाती है और ब्रेन हामरिच का ख़तरा बढ़ जाता है कैसे कम करें ख़तरा अगर आपको रूम में हीटर चलाना ही है तो आप अपने साथ एक बालदी पानी भर कर रखें ताकि कमरे की हवा में नमी बनी रहे इसके अलावा बच्चों को हीटर से दूर रखने की कोशिश करें और इस बात का ध्यान रखें कि हीटर के आसपास कंबल, फरनीचर, पेपर जैसी चीजें ना हों अगर हीटर चलाना आपकी मजबूरी है तो आप ये उपाय कर सकते हैं और बिना किसी डर के सो भी सकते हैं बस इस बात का ध्यान रहे कि सभी दरवाजों और खिड़क्या बंद ना हो